टाइम ट्रेवेंग, जिसे हम समय यात्रे भी कहते हैं, उससे उटड़ी होई सिच्ची घटना, आज के विड़े में हम जानेंगे, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं, अफ्लाइड इंटू दे फीचर, साल था 1935, जब एर मार्सल विक्टर गेरेड अपनी जर् उन्हें वो रूट पकड़ा, जैसे वो आगे गए, वैसे वैसे उनको आन्दी और तुफान का सामना करना पड़ा, उनको अपना प्ले लैंड करना पड़ा, टेक्निकल प्रावलम के कारण, उसी रूट में एक पुराना एरब्यस था, और वो काफी समय से बनता, उसे काफ उपाय नहीं था, उनको वो ही बेस पर अपना प्ले लैंड करना पड़ा, जब भी उन्हें ने अपना प्ले लैंड कर रहा, तब उन्हें ने जो देखा, वो सुनकर आप शौक हो जाओगे, उन्हें ने देखा कि तीन की चार पीले वीमान वहां पर पहले से मौजूद थे और वो उस समय के नहीं थे, जब विक्टर गैरिट ने देखा कि ये प्ले उस समय के नहीं है, तो विक्टर गैरिट को लगा कि यहां पर कुछ गडबड है, विक्टर गैरिट डर के मारे अपना प्ले टेक आफ के और वहां से निकल गए, और उन्हें ने ये बात आगर विक्टर गेरिट ने ये चार ताल पहले ही देख चुगा था। कह विक्टर गेरिट ने टाइम ट्रेविल किया था। वेल इसका अंसर तो अब तो क्लियर नहीं है। The Lady with the Phone in a Charlie Chaplin movie साल था 1928 तो चारली जाप्रिट के मॉवी को प्रमोट करने का ताम था। उसी टाइम यह देखा गया कि एक लेडी सेल्फोन चला देवी नजर आई हाला कि उस समय तक तो सेल्फोन बना नहीं था बैदा सेल्फोन बना था साल 1973 में तो आखिर वो लेडी कॉंती दो चार्लिन चाप्लिन के मोई के प्रमोशन के दोरान देखा गया क्या वो एक लेडी टाइम ट्रैविलर थी जो पास्ट में गई थी वो लेडी कॉंती क्यू आई थी और उनका काम क्या था वास्त के मिश्ट्री बन के रेच चुका है चलिए अब आते हैं तीसरी इंसिडेंट के तरफ साल था 1941 तब साथ फोल कैनडा के ब्रीज के री ओपनिंग दोरान एक ऐसे शक्स को देखा किया जो अपने समय से जादे मॉडर्न कप्ला पैना था वेल वो कौन था कहा से आता वो पता नहीं पर फोटो में ये देखा जा सकते है वेल जब रिशर्चरू ने ये देखके बताया कि ये फोटो में एक टाइम ट्रेवलर है तब से लेगर आज तक 2004 में ये फोटो को प्रलोम पाइनेर म्यूजे में डिस्पले किया गया तब से लेगर आज तक ये फोटो उधर ही है चलिए अब आते हैं चोदे पॉंट पर जो कि है दर टाइम ट्रेवलर बॉक्सिंग फैन साल ता 1995 जब माइक टैशन के मैच के दोरान एक ऐसे शक्स को देखा गया जो कि फोन पकड़ के माइक टैशन की वीडियो निकाल रहा था आप इस वीडियो में साफ देख सकते हैं कैसा वो फोन की फ्लैश जल रही है और उस शक्स ने फोन वर्टिकल ही पकड़ है अला कि मैं आपको आपर एक बात बता दू कि सबसे पहले कैमरे लेफोन 2000 तक बने ही नहीं थे और अगर आप कोई कैमरे से वीडियो निकालेगे या फोटो निकालेगे तो कैमरे को होरिजन्टल पकड़ना पड़ते हैं ना कि वर्टिकल और वर्टिकल सी फोन में खीचा जाता है वेल बहुत सारे फुजिशन और रिसर्चर को कहना है कि एक एक्चुल ट्रेवलर था जो कि आया था फुचर से माइक टैसम का मैस एक नेकले हाला कि इसका बात में क्या हुआ ये किदर गया उसके बार में कोई जानकारी नहीं है चलिए आते हैं पाचवे इंसेटन के दरफ दे इंसेंट आइफोन दुन्या का सबसे पहला सेलफ़न मना था 2007 में पर एपल के कोफांडर का कहना यह है कि उन्हेंने दुन्या का सबसे पहला सेलफ़न डिसकवर किया था साधे 300 साल पूराने एक पेंटिंग में जिसे वह पेंटिंग बनाया था पीटर दे हुच को उसमें आप एक साफ दे सकते हैं एक औरत जो खड़ी है वह एक आपडियक यूज़ करें जो बिलकुल एक स्मार्टफोन जीसा दिख रहे हैं क्या यह पेंटिंग जिसे बनाया था वह टाइम ट्रेवल जा रहे था या फिर इसको टाइम ट्रेवल के बार मालुम था यहां पर एक और एक फोटो में हम देख सकते हैं कि एक शक्स बैठे हैं जो कि एक आपडियक चला रहा है अब वह बिलकुल हम आज के जमाने का स्मार्टफोन जीसा लग रहे हैं इत्यास एक टाइम ट्रेवल का घटना है जिससे हम इग्नौर नहीं कर सकते हैं चलिए आवादें पाच्वें इंसिडेंट की हो दा म सब्सक्तास असे इंसान जो कि अपने जमाने से जादे मॉडन पेने हैं हम इसमें देख सकते हैं कैसे दुस्त्रे लोग उसको गौर से देख रहे हम इस फोटो में साफ देख सकते कैसे बाकी लोग 1970 जमाने के कपड़े पेने और ये इंसा यो की फत्रे में बैटा हम उसमें साफ देख सकते ही कैसे उसने modern जमाने के कपड़े पेने और उसके बाल के hair चाथ भी modern जमाने के वेल देखने जाये तो यह शक्क्स कौन था और क्यों आया था उसके बाद से इसको कोई और फोटो में देखा नहीं गया